सक्रियता श्रेणी में सबसे ऊपर की ओर के धातुओं को प्राप्त करना। आप देखेंगे कि कई धातुओं के अयस्क ऑक्साइड हैं। ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ऑक्सीजन एक अत्यधिक अभिक्रियाशील तत्व है और यह पृथ्वी पर काफ़ी मात्रा में पाया जाता है। अत्यधिक अभिक्रियाशील धातु जैसे पोटेशियम, सोडियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम सक्रियता श्रेणी में सबसे ऊपर रखे जाते हैं और अत्यधिक अभिक्रियाशील धातुओं के ऑक्साइड बहुत स्थिर होते हैं और उन्हें कार्बन के द्वारा अपचयित कर मुक्त धातु प्राप्त नहीं किया जा सकता है। उदाहरण के लिए कार्बन के द्वारा सोडियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, एल्यूमिनियम आदि के ऑक्साइड का अपचयन कर उन्हें धातुओं में परिवर्तित नहीं किया जा सकता है। लेकिन ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है क्योंकि इन धातुओं की बंधुता कार्बन की अपेक्षा ऑक्सीजन के प्रति अधिक होती है। इस प्रकार अत्यधिक अभिक्रियाशील धातुओं को कार्बन के साथ उनके ऑक्साइड को अपचयित करके नहीं निकाला जा सकता है। अब प्रश्न यह आता है कि फिर इन्हें प्राप्त कैसे किया जाएगा? इन धातुओं को विद्युत अपघटनी अपचयन द्वारा प्राप्त किया जाता है, जिसे हम अंग्रेज़ी में इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन कहते हैं। अब हम पढ़ेंगे कि विद्युत अपघटनी अपचयन होता क्या है। धातुओं के गलित लवणों से विद्युत धारा को प्रवाहित करके विद्युत अपघटनी अपचयन किया जाता है। इस प्रक्रिया को विद्युत अपघटन भी कहा जाता है। वीडियो को रोकें और इसे अपनी कॉपी में लिख लें। विद्युत अपघटन के दौरान कैथोड, जो एक ऋणावेशित इलेक्ट्रोड है, पर धातुएँ निक्षेपित हो जाती हैं, जबकि एनोड, जो कि धन आवेशित इलेक्ट्रोड है, पर क्लोरीन मुक्त होती है। अभिक्रियाएँ कुछ इस प्रकार हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, सोडियम अयस्क से विद्युत अपघटन करके हमें सोडियम धातु मिला। सोडियम धातु को प्राप्त करने के लिए हम सोडियम अयस्क लेते हैं, जिसे रॉक सॉल्ट भी कहते हैं, और इसका विद्युत अपघटन कराते हैं। इसी तरह एल्यूमिनियम अपने ऑक्साइड के विद्युत अपघटन द्वारा प्राप्त किया जाता है, कुछ इस प्रकार।